Today we are going to read our new chapter in Hindi. पाठ बारह, लापरवाह मिशु। विद्यालय को अपने साथियों के दांत देखकर बताने के लिए कहें। आओ हम मिशु की कहानी पढ़ते हैं। मिशु, उठो बेटा, जल्दी उठो, मैं तुम्हारी पसंद का नाश्ता बना रही हूँ। अब उठो भी और दांत साफ करके जल्दी से आओ। मम्मी ने आवाज़ लगाई। कई बार आवाज़ लगाने के बाद मिशु मिशु उठा और आँख मसलते हुए स्नानघर में पहुँचा। ऊनिंदी आँखों से उसने दांत साफ करने का ब्रश उठाया। उसे दांत साफ करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। मिशु की मम्मी उसे उठाती है और मिशु को ब्रश करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वह स्नान घर गया। स्नान घर मतलब बाथरूम। स्नान घर गया और ऊनिंदी आँखों से उसने दांत साफ करने का ब्रश उठाया। ऊनिंदी आँखों से मतलब कि वह नींद में था, इसलिए वह उस ब्रश से खेलने लगा। तभी उसे एक कीटाणु की आवाज़ आई, अगर दांत साफ नहीं करोगे तो मैं। जब मिशु ने ब्रश उठाया तो उसे वह ब्रश से खेलने लगा और उसे उसके दांतों से आवाज़ आई कि अगर दांत साफ नहीं करोगे तो मैं दौड़ा दौड़ा आऊँगा, संग अपनी फौज में लाऊँगा, तेरे दांत सड़ाऊँगा, फिर मैं मौज मनाऊँगा। मिशु के दांतों में कीटाणु लगे होते हैं और वो कीटाणु की आवाज़ आती है और वह बोलते हैं, दौड़ा दौड़ा आऊँगा, संग अपनी फौज में लाऊँगा, तेरे दांत सड़ाऊँगा, फिर मैं मौज मनाऊँगा। और उसके दांतों में बहुत सारे कीटाणु थे और वह कहते, हम और कीटाणु ले आएँगे। मिशु ने कीटाणु की आवाज़ तो सुनी, पर दांत फिर भी साफ नहीं किए। बिना दांत साफ किए ही वह नाश्ता करने चला गया। नाश्ता करने के बाद मिशु रसोई घर के पास ही खेलने लगा। वहाँ उसे चॉकलेट का डिब्बा दिखाई दिया।
मिशु को चॉकलेट बहुत पसंद थी। चॉकलेट का डिब्बा देखते ही वह उसकी ओर लपका, पर तभी उसे वह आवाज़ फिर से सुनाई दी, अगर ज़्यादा चॉकलेट खाओगे तो मैं। और मिशु बिना ब्रश करे अपना नाश्ता कर लेता है। नाश्ता करने के बाद उसे एक चॉकलेट का डिब्बा दिखता है और चॉकलेट का डिब्बा देखते ही वह उस पर लपक पड़ता है और चॉकलेट तभी उसके दांतों से आवाज़ आती है, अगर ज़्यादा चॉकलेट खाओगे तो मैं दौड़ा दौड़ा आऊँगा, संग अपनी फौज में लाऊँगा, तेरे दांत सड़ाऊँगा, फिर मैं मौज मनाऊँगा। और चॉकलेट खाने से भी क्या होता है, हमारे दांत सड़ जाते हैं। मीठी मीठी मज़ेदार चॉकलेट के आगे मिशु ने इस बार भी उस आवाज़ की परवाह नहीं की। वह गप गप चार चॉकलेट खा गया। उसके बाद वह बालकनी में जाकर खेलने लगा। बालकनी से उसे कुल्फी का ठेला दिखाई दिया। कुल्फी को देखते ही उसने शोर मचाना शुरू कर दिया। फिर वह दांतों की आवाज़ नहीं सुनता है और मिशु चॉकलेट खा जाता है। वह चार चॉकलेट खा लेता है। फिर वह बालकनी में जाता है और बालकनी में कुल्फ़ी का ठेला उसे दिखाई देता है और कुल्फ़ी का ठेला देखते ही वह शोर मचाने लगता है। दादाजी से जिद कर उसने कुल्फ़ी ले ही ली। उसने जिद करके दादाजी से कुल्फ़ी ले ली। जैसे ही उसने कुल्फ़ी मुँह की ओर बढ़ाई, वैसे ही आवाज़ आई, अगर ज़्यादा मीठा खाओगे तो मैं। जैसे ही वह कुल्फ़ी मुँह में डालने लगता है, फिर से उसकी दांतों से आवाज़ आती है कि अगर ज़्यादा मीठा खाओगे तो मैं दौड़ा दौड़ा आऊँगा, संग अपनी फौज में लाऊँगा, तेरे दांत सड़ाऊँगा, फिर मैं मौज मनाऊँगा। और यह आवाज़ किन की आती है? मिशु के दांतों में कीटाणु होते हैं, वह आवाज़ करते हैं। इस बार मिशु थोड़ा घबराया, पर उस ठंडी ठंडी स्वादिष्ट कुल्फी को देख मिशु की घबराहट फुर हो गई। उसे घबराहट हुई वह आवाज़ सुनकर, पर वह ठंडी और स्वादिष्ट कुल्फ़ी देखकर उसे खाने का मन किया और वह बिना घबराहट के खा गया। मिशु झट से पूरी कुल्फ़ी खा गया।
कुल्फी खाने के बाद ना तो उसे, उसने कुल्ला किया और ना ही मुँह धोया। कुछ देर खेलने के बाद वह थक थक कर सो गया। तभी उसे वही आवाज़ आने लगी। मिशु ने कुल्फी खाकर कुल्ला नहीं किया और वह कुल्फी खाने के बाद खेलकर थककर सो गया और सोते सोते ही उसे फिर से आवाज़ आई, दौड़ा दौड़ा आऊँगा, संग अपनी फौज में लाऊँगा, तेरे दांत सड़ाऊँगा, फिर मैं मौज मनाऊँगा। आवाज़ के साथ साथ देखते ही देखते कीटाणुओं की पूरी की पूरी फौज मिशु के मुँह में प्रवेश कर गई। उन्होंने मिशु के दांतों पर हमला कर दिया और धीरे धीरे उसके मुँह में बहुत सारे कीटाणु हो गए और उन्होंने मिशु के दांत खराब कर दिए। वह दर्द के कारण रोने लगा। तभी मम्मी ने उसे उठा दिया। मिशु डरकर उठा और वह दर्द के कारण रो रोने लगा और उसकी मम्मी ने उसे उठा दिया। उठते ही उसने शीशे में जाकर अपने दांतों को देखा। उठते ही उसने अपने दांतों में देखा, उसके सभी दांत ठीक थे। वहाँ कोई कीटाणु भी दिखाई नहीं दे रहा था। उसके दांत सभी ठीक थे और उसे कोई कीटाणु नहीं दिख रहा था। मम्मी ने मिशु से पूछा कि क्या हुआ, तो मिशु बोला कि दांत में दर्द हो रहा है। मम्मी ने उसे कुल्ला करवाया, वह उसके दांत साफ करवाए। अब वह थोड़ा सही महसूस कर रहा था और उसकी मम्मी ने उसे कुल्ला करवाया और उसके दांत साफ करवाए और उसे अच्छा लगने लगा। इस पर मिशु मम्मी से बोला, मम्मी अब मैं रोज़ाना सुबह उठकर और रात को सोने से पहले अपने दांत साफ करूँगा। भोजन करने के बाद कुल्ला भी करूँगा, ज़्यादा मीठी चीज़ें भी नहीं खाऊँगा। फिर मिशु को समझ में आया और वह बोला कि मैं रोज़ाना सुबह और रात में सोने से पहले दांत साफ करूँगा और भोजन करने के बाद कुल्ला करूँगा और ज़्यादा मीठा नहीं खाऊँगा। ज़्यादा मीठा दांतों के लिए अच्छा नहीं होता है।
यदि मैंने ऐसा नहीं किया तो कीटाणु बोलेंगे, दौड़ा दौड़ा आऊँगा, संग अपनी फौज में लाऊँगा, दांत तेरे दांत सड़ाऊँगा, फिर मैं मौज मनाऊँगा। मिशु की बात सुनकर मम्मी बोली, बिल्कुल सही। अब हम कठिन शब्द पढ़ेंगे। स्नान घर, नहाने का घर। उनिंदी, नींद से भरी। और तरफ, गपागप, जल्दी जल्दी। वाक्यों पर सही या गलत का चिन्ह लगाइए। मिशु को दांत साफ करना बिल्कुल पसंद नहीं था। सही। मिशु ने चॉकलेट खा ली। सही। दादाजी ने मिशु को जूस पिलाया। गलत। दादाजी ने मिशु को कुल्फी खिलाई। मिशु दांतों के दर्द होने से उठ गया। सही। मिशु ने खाना खाने के बाद कुल्ला करने का वादा किया। सही। रिक्त स्थान भरिए। मिशु को चॉकलेट बहुत पसंद थी। वह गपागप चार चॉकलेट खा गया। ठंडी ठंडी स्वादिष्ट कुल्फी देखकर मिशु की घबराहट फुर्र हो गई। एक अनेक वाले शब्द। अब हम एक अनेक वाले शब्द पढ़ेंगे। जो शब्द किसी चीज़ के एक या एक से ज़्यादा होने के बारे में बताते हैं, उन्हें एक या अनेक शब्द कहा जाता है। आइए हम कुछ शब्द पढ़ते हैं। डिब्बा डिब्बे, बच्चा बच्चे, बकरी बकरियाँ, टॉफ़ी टॉफ़ियाँ, तितली तितलियाँ। आप यहाँ देखेंगे कि ई की मात्रा बदल रही है। बड़ी ई की जगह छोटी ई की मात्रा आ जाएगी जब हम बकरी को बकरियाँ करेंगे तो। टॉफ़ी टॉफ़ियाँ, तितली तितलियाँ, दरवाज़ा दरवाजे, कमरा कमरे, लड़का लड़के, लड़की लड़कियाँ, घोड़ा घोड़े, टोपी टोपियाँ, जूता जूते, डंडा डंडे, चूड़ी चूड़ियाँ। एक और अनेक बताने वाले शब्द लिखिए। ताला ताले, छाता छाते, लड़का लड़के, भंवरा भंवरे, दरवाज़ा दरवाजे, अंडा अंडे, डंडा डंडे, कमरा कमरे।
कहानी पढ़िए और छांट कर लिखिए। तीन नाम वाले शब्द, मम्मी, कीटाणु, कुल्फी। कुल्फी के बारे में बताने वाले दो शब्द, स्वादिष्ट, मलाईदार। दो काम करने वाले शब्द, खाना, देखना। आप इसके अलावा और भी शब्द कहानी में से ढूंढकर लिख सकते हैं। पाँच वाक्यों में बताइए कि आप खुद को साफ रखने के लिए क्या करते हैं। यहाँ पर आपको लिखना है कि आप अपने आप को साफ करने के लिए क्या क्या करते हैं। मैं रोज़ सुबह उठकर उठकर ब्रश करती हूँ। मैं रोज़ नहाती हूँ। मैं अपने नाखून साफ रखती हूँ। मैं अपने नाखून काटती हूँ। मैं अपने नाखून बड़े होने नहीं देती हूँ। आप और भी चीज़ें इसमें लिख सकते हैं। Thank you.